अबी रात के सड़े बारा बज गए है और गाइज अभी हम जा रहे हैं हरीद्वार और गाइज हमें हरीद्वार जाना है और हम पापा के दोस्त के साथ जा रहे हैं मतलब वो हमारे चाठ्चू लगते हैं तो पापा पहले जब भिवानी रहते थे तो वो उनके बच्पन के दोस्त है तो उनके साथ अभी हम जा रहे है और अभी हम पानी पत जाएंगे पहले तो पानी पत में पापा के दोस्त हमें बिलेंगे और उसके बाद फिर हम वहां से हरी द्वार चल पड़ेंगे और पापा तो रही है यह देखो आप देख सकते हो और गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो रात और खिया पूरी और अभी बस हम थोड़ी देर में चलेंगे और गाइज हम सिर्फ अरीद्वारी में जारे हम सबसे पहले हैं से सीधा साथ बजे रूड की पोचेंगे तो वहां पे हम व दहरादून चाना है वहाँ पे जो दहरादून मतलब जो उत्राखंट के राज्येपाल है उनसे हम भी लेगे और अभी हम बस निकलने वाले हैं थोड़ी देर में तो बस अभी थोड़ी देर में चलते हैं तो अभी हम घर का लोग खोल रहे हैं और पानी पत करनाल से ज्यादा दूर नी है हमें बस पोचने में ज्यादा टाइम नी लगेगा और भाई पूरा अंधेरा हो रख है बस जो स्ट्रीट लाइट है उसकी हल्की सी रोशनी आई हुई है और भाई यहाँ पे आप देख सकते पूरी रोड खाली पड़ी है कोई भी नी है यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी नी है एक पंची तक नी आपको दिख रहोगा तो हम पुरानी गाड़ी में जा रहे है क्योंकि पानी पत तक जाना है और बस पुरानी गाड़ी में इस होचा की चल पड़ते हैं, तो यहाँ पर यह गाड़ी है, तो अभी बस चलते हैं, तो गाइस अभी अंधेर है, यहाँ पर काफी, तो अभी बस हम चल रहे हैं, सारा समान वगारा गाड़ी में रख दिया है, तो अभी बस चल रहे हैं, और वहाँ पर गया है अभी और अर्नव आ गया है तो यहाँ पर अभी हम चल दिये हैं अभी रात के डेड़ बज गया है और अब हमें काफी नीद आ रही है बट हम सो नहीं सकते तो गाइज अभी सुबे के यहाँ पर 6.30 होने वाले आ और गाइज रात को हम वैन में आये थे और फिर उसके बाद मैंने थोड़ा भोती दिखाया क्योंकि मैं फिर सो गया था तो अभी हम सुबे यहाँ पर अपने यहाँ पर रिजोर्ट में पोच चुके हैं और यहाँ पर हमें ब्रेकफास्ट करना है यह हमारी वैन और यहाँ पर रिजोर्ट और यह गाड़ियों पर सारी गाड़ियों पर स्टिकर लगा रहे हैं क्योंकि जब हम राजभवन में जाएंगे तो वहाँ पर आईडी कार्ड के तोर पर यूज होएगा तो कैस अभी साथ बज गए है और अभी नाश्टा करेंगे थोड़ी देर में और अभी तो हम यहाँ पर सारे बैठे हैं बस सोफे पर और बस थोड़ी देर में नाश्टा करेंगे और फिर उसके बाद हमें हरी दुआर जाना है वहाँ पर हमें दस बज़े जाना है हरी दुआर में वहाँ पर हम गंगा सनान करेंगे तो वहाँ पर भी चलेंगे दस बज़े तो वहाँ पर भी काफी मज़ा आएगा और मैं हरी दुआर तीसरी बार जा रहूं मतलब तीन बार मैं पहले जा चुका हूं और ये चोथी बार है तो अभी मज़ा हर बारी आता है और अर्णव तीसरी बार जाएगा इस बारी तो गाईस अभी हम जा रहे हैं नाश्टा करने तो अभी चलो नाश्टा करके आते हैं अलू का प्राठा दही हल्वा सैन्विच चटनी सोस और नमकीन से वईया तो ये नाश्टा और चाई तो गाईस अभी हम यहाँ पर यहाँ पर मीटिंग ओवर ओगी आए तो भी हम हरीद्वार जाएंगे भी बस चलते हैं तो गाइस अभी हम यहां पे बस में आके बैठ चुक्या और अभी हम हरी द्वार के लिए निकलने वाले हैं आके बस में आके बाम जार के लिए आर अभी हम हरी हम हरी दो फिस्टार के लार के लिए निकलने वाले हैं ताह ही गाइज तो अभी हम यहाँ पर पोहुच चुके है और और यहाँ पर देख सकते हैं यह चंडी घाट है मेरे पिछे तो अभी हम पोहुच चुके हैं यहाँ पर तो अभी थोड़ी देर में गंगा जी में सनान करेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर देखो यह गंगा माता और वहाँ पर कैलाश परवत दिख रहा है और अगर आपको दिख पा रहा है तो आप दर्शन कर सकते हो लेकिन जैसा आखो से दिख रहा है वैसा फोन में कुछ भी नह आ रहा है आपको कुछ भी नहीं दिखाई दे रहोगा पर यहां से हमें कैलाश परवत के दर्शन हुए है तो गाईज अभी हम सब यहां पर आ गए है घाट के अंदर और यहां पर यह देखो यहां कंगा नदी यहां पर आपके दूप हो रही है काफी तेज धूप है और यह आप एक देखो कितनी कितनी तेज बहाव से भारी यह नदी हां आपके घंगे तो पर यहां इससे चैज हो काई अचिप कर दोड़ कर दो कर दो कर दो कर दो तो गाइस अभी हम यहां से चल दिये हैं और यहां पर हमने देखे सबने तिलक लगवा लिये तो गाइस अभी हम यहां से चल दिये हैं और हम यहां पर आज हरी दुआर में रुकेंगे रात को भी तो शायद हम शाम को यहां पर दुबारा आए फिर अभी हम जा रहे हैं वापिस और अभी हम वहां पर अपने कमरे में जाएंगे मतलब वहां पर जो बुक कियो हुआ है तो वहां पर चलो चलते अभी हम बंटा सूदा पी रहे है पी की टेक कि अअच्छ कश्छ के अच्छ आप सी पहराई चाहना ठ्वेडिश रखियो रिंक पहराई चाहना अब लेवी जी आफ टारीश पर गार वोट टेस्टी था तो गाइज यह हमारा आश्रम तो हमें यही पर रुखना रात को और यह अंदर यहां पर रूम्स है और आप यह देख शुक्ते हैं तो बस गाइज इस फ्लोग को अब मैं एंड करता हूँ और कल की जरनी हमारी देखने के लिए नेक्स्ट फ्लोग देखना मत भूलना हम राज जेपाल जी से मिलेंगे और पता नहीं मेरे को वहाँ पर कैमरा अलाउड है या नही तो बस इस फ्लोग को करता हूँ मैं एंड और गाइज कल सुबह हमें जल्दी निकलना है तो इसकी वजह से मैं व्लोग शाम कोई एंड कर रहा हूँ और कल मैं आपको सुबह हाँ पर रूम टूर भी देऊंगा जहां पर हम रुके हुए आश्रम में तो बस और हमारी नई नेक्स् बुलना हम राज्य पाल जी से मिलेंगे और मेरे को नहीं पता है वहाँ पर कैमरा लाउड है या नहीं तो देखेंगे अगर व्लोग बन सकता है तो बना लेंगे तो बस गाइस व्लोग को करता हूँ मैं एंड मिलते आप से जल्दी नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए गुड़ बाई इस वीडियो को लाइक कर दो हमारे जाल को सब्सक्राइब कर दो बाई